नमस्कार, मैं हूं Dr Sunil Rathore, मैं एक कॉस्मेटिक और प्लास्टिक सर्जन हूं। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे radial nerve palsy के बारे में। radial nervepalsy में आपका wrist drop हो जाता है, फिंगर्स को सीधा करने में परेशानी होती है और थंब को हथेली से दूर करने में परेशानी होती है। मेडिकल की टर्मिनोलॉजी में यदि हम बात करें कि यदि आपको radial nerve palsy हो गई है तो आप रिस्ट को एक्सटेंशन, फिंगर्स का एक्सटेंशन, थंब का एक्सटेंशन और एबडक्शन नहीं कर पाएंगे, यानी कि आप अपनी कलाई को उठा नहीं पाएंगे, आप अपनी फिंगर्स को स्ट्रेट नहीं कर पाएंगे और आप अपने थंब को हथेली से दूर और ऊपर की तरफ नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को हम radial nerve palsy कहते हैं। तो आइए जानते हैं क्या-क्या कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से radial nerve palsy होती है। नंबर वन, इंजेक्शन। आप नोटिस करेंगे कि सपोज कीजिए कि आपने अपने हाथ में एक इंजेक्शन लगवाया और इंजेक्शन लगाने के तुरंत बाद आपके जो रिस्ट है वो ड्रॉप हो गई। इसका मतलब है कि जो इंजेक्शन है वो आपकी रेडियल नर्व में डायरेक्ट चला गया और उसके केमिकल की वजह से उसके अंदर के जो स्ट्रक्चर है वो डैमेज हो गए हैं। तो इस चीज़ को हम post injection radial nerve palsy कहते हैं। दूसरा कारण, दूसरा कारण होता है ह्यूमरस फ्रैक्चर। ह्यूमरस आपके हाथ की ऊपर की बोन होती है जो कि कंधे से कोहनी को जोड़ती है। यदि उस बोन में फ्रैक्चर हो जाता है तो जो फ्रैक्चर सेगमेंट है वो नर्व को डायरेक्टली कट कर सकते हैं, या फिर बोन फ्रैक्चर होने के कारण जब टेढ़ी होती है तो नर्व पे दबाव डाल सकती है। इन दोनों कंडीशन में जो है radial nerve palsy देखने को मिल सकती है। नंबर थ्री, ह्यूमरस फ्रैक्चर की सर्जरी के बाद होने वाली radial nerve palsy. आप नोटिस करेंगे कि आप सपोज कीजिए कि आपके जो ह्यूमरस बोन है उसका फ्रैक्चर हो गया। फ्रैक्चर के पहले आपके रिस्ट का मूवमेंट जो है वो नॉर्मल था और सर्जरी के बाद आपका जो रिस्ट का जो मूवमेंट है वो रिस्ट जो है वो ड्रॉप हो गई और फिंगर को आप एक्सटेंड नहीं कर पा रहे हैं और थंब का मूवमेंट भी जो है हथेली से बाहर और ऊपर की तरफ नहीं हो रहा है। इसका मतलब है कि ऑपरेशन के दौरान रेडियल नर्व में या तो डायरेक्ट इंजरी हुई है या फिर किसी तरह का कोई दबाव या वहां पे चोट आई है। तो इस चीज़ को हम post surgical radial nerve palsy कहते हैं। ये कई बार देखने को मिलती है। चौथा, सैटरडे नाइट पाल्सी। कभी-कभी हम देखते हैं कि शराब पीने के बाद जब हम सो जाते हैं तो उस पर्टिकुलर एरिया में घंटों तक एक ही पोजीशन में रहने की वजह से जो रेडियल नर्व होती है उसमें दबाव बढ़ जाता है, उस बढ़े हुए दबाव के कारण उसमें सूजन आती है और नर्व पालसी हो जाती है। इसे हम सैटरडे नर्व पालसी इसलिए बोलते हैं कि जनरली सैटरडे को जब लोग ड्रिंक करते हैं तो और सो जाते हैं तो उस कुर्सी का जो कोना है वो उसको दबा सकता है, या फिर सोफे का कोई कोना उसको दबा सकता है, या फिर किसी बिस्तर पे सोए हुए हैं और कोई हार्ड ऑब्जेक्ट उसके हाथ के नीचे दबा हुआ रह गया और संडे को हम सुबह देखते हैं कि रिस्ट जो है वो ड्रॉप हो गई है, इसलिए हम इसे Saturday night radial nerve palsy भी कहते हैं। पांचवा रीज़न है brachial plexus injury. Brachial plexus एक नसों का गुच्छा होता है जो गर्दन और कंधे के बीच में पाया जाता है। इनसे हाथ को सप्लाई करने वाली सारी नसें निकलती हैं। वहाँ चोट लगने के कारण भी radial nerve palsy देखने को मिलती थी। ये जो सारे कारण मैंने आपको बताए, इनमें से कोई भी कारण आपको जो है radial nerve palsy करा सकता है। कुछ radial nerve palsy के ऑपरेटेड केस के रिजल्ट्स हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर रहे हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम बताएंगे कि ये सर्जरी किस तरह से की जाती है और किन किन मरीजों में ये फ़ायदेमंद होती है। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो हमारा पसंद आया होगा। तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। नमस्कार।